नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari Alltimepublicindia पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, बिहार में पंचायती चुनाव जो है वो अब अंतिम पड़ाव की ओर जा रहा है। पीरपैंती प्रखंड में वोटिंग का डेट है 29 तारीख को और इस बार वोटिंग का समय भी थोड़ा कम किया गया है। तो जो वोटर हैं जो पूछ रहे थे उनके लिए बता दूं कि 3 बजे तक आपको लाइन में खड़े हो जाना है। इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं हरदेवचक पंचायत के सरपंच पद के प्रत्याशी सुनीता देवी के प्रतिनिधि अरुण तिवारी जी। और लगातार चूंकि ये पिछले 5 साल से यहाँ पर सरपंच के रूप में कार्य इन्होंने किया, तो इनसे हम जानते हैं कि सबसे पहले तो आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि एज ए सरपंच किस तरीके का दायित्व रहता है और समाज के लिए जो है आने वाले दिनों में आपकी भूमिका किस तरीके से होगी।
सबसे पहले तो मैं इस चैनल के माध्यम से सोनू जी आपका धन्यवाद करता हूं और हरदेवचक पंचायत के जनता का आभार व्यक्त करता हूं कि मुझे पाँच साल के लिए सरपंच ने के प्रतिनिधि के रूप में मैंने काम किया हूं और श्रद्धा दिल के साथ काम किया हूं। जो सरकार के द्वारा जो भी शक्ति सरपंच को प्रदत्त थी उसको मैं बहुत श्रद्धा स्नेह के साथ काम किया हूं और जो भी जनता मेरे पास अभी तक आया है निष्पक्ष रूप से सभी का काम किया हूं। जब कोई जनता मुझे खोजा है वहां गया हूं, मान लीजिए किसी तरह का कोई आपसी विवाद है उसको सब पक्ष को मिलाकर बैठकर और समझौता कराया हूं। जो भी सरपंच का अधिकार है उस अनुसार मैं सब जनता का काम निस्वार्थ सेवा किया हूं। और
as a as a sarpanch जो आपने अभी बताया कि भूमिका, अब इस बार सर चूंकि सरकार ने बहुत सारा शक्ति जो है सरपंच के पास ट्रांसफर किया, मुखिया के जो कार्य होते हैं उसमें सीधे सीधे तौर पे देख रेख की बड़ी जिम्मेदारी, निगरानी की बड़ी जिम्मेदारी सरपंच की होने वाली है। इसीलिए कहीं ना कहीं सरपंच का पद जो है वो बड़ा ही महत्वपूर्ण अब इस बार से हो जाएगा। सरकार ने कुछ संशोधनों के साथ जो है सरपंच को शक्तियां जो है और ज्यादा बढ़ा कर दिया है। आ, कितनी बड़ी जिम्मेदारी इसे समझते हैं समाज के लिए आप?
मैं जो सरकार के द्वारा जो प्रदत्त शक्ति होगी उसमें मैं निस्वार्थ रूप से जनता का, हरदेवचक पंचायत के जनता का सेवा करूंगा और निष्पक्ष रूप से सभी का जो है मैं सहयोग करूंगा और पूरा पूरा विश्वास दिलाता हूं हरदेवचक पंचायत के जनता को कि मेरे तरफ से भविष्य में कभी कोई गलती नहीं होगी।
आपको लगता है कि पंचायत चुनाव में जिस तरह से पहले जात पात की बहुत भूमिका होती थी, लेकिन इधर कुछ दिनों से खास करके डिजिटल युग आने से जो है लोग सवाल भी पूछने लगे हैं, छोटे छोटे बच्चे भी सवाल अब करना जानने लगे हैं। तो लगता है आपको कि जात पात की भूमिका जो है अब खत्म हो गई है, लोग जो है अच्छे लोगों को चुनना चाहते हैं?
मैं जनता से निवेदन करूंगा, यदि मैं जाति पाति का राजनीति कहीं किया हूं किसी भी जाति से ऐसा कोई बात नहीं है और मैं निस्वार्थ रूप से पूरे जनता का सेवा किया हूँ। आज तक किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं रखा हूँ। यदि जनता मुझे पहले से जान रही है कि मैं किस तरह से काम कर रहा हूँ, यदि मैंने जनता से मैं निवेदन करूँगा, यदि इस बार मुझे मौका मिलता है, निस्वार्थ रूप से श्रद्धा निष्ठा के साथ पूर्ण मदद करूँगा जनता का, जिसमें कहीं शिकायत नहीं होगी।
एक बड़ी समस्या होती है, खास करके छोटे छोटे विवाद होते हैं गांव समाज में और लोग थाने, कोर्ट, इन सब के चक्करों में किस तरह से भारत की न्यायिक व्यवस्था है, आपको पता है केस कितने दिन झूलते हैं। आपकी भूमिका जो है छोटे छोटे मुद्दों को लेकर कि लोगों को परेशान ना होना पड़े, इसमें क्या रहेगी?
अभी तक तो जो भी मामला आया, ग्राम कचहरी के स्तर पर हो, घर पर जाकर बैठकर हो, मैंने इसको सुलझाया हूँ। और हमारे थाना, थाने में हमारे पंचायत का बहुत मात्र पाँच परसेंट ही केस हो सकता है अधिक से अधिक, बाकी पंचानवे प्रतिशत केस को हमने समझौता कराकर समाप्त किया हूँ, जो कि जन हरदेचक की जनता इस बात को अच्छी तरह से जानती है। कभी भी जो मामला मेरे पास आता है उसे सभी पक्ष को एक साथ बैठाकर समझौता कराता हूँ और कभी किसी से इस मामले में कोई दूसरा कोई शिकवा शिकायत नहीं है।
पिछली बार जब आप चुनाव में थे तो उस वक्त खास करके एक काम का जो है साल नहीं था, मतलब फ्रेश कैंडिडेट के रूप में थे, लेकिन इस बार जब आप चुनाव में हैं तो क्या पिछले पाँच साल के काम का जनता के प्रति जो कार्य है उसका कुछ प्रेशर है, या फिर आपको किस तरीके का आ, जब आप जा रहे हैं लोगों के बीच तो कैसा समर्थन जो है मिल रहा है?
जिस गांव में मैं जाता हूं, हर गांव के जनता मुझे पूर्ण सहयोग करती है, श्रद्धा और विश्वास के साथ मेरे साथ है और कहीं कोई दिक्कत नहीं बुझाया। और हम मैं कहता हूं कि यदि मैं हम आप लोग के साथ सेवा किए हैं सही दिल श्रद्धा से, तो इस बार मुझे फिर मौका दीजिए। जनता के द्वारा जो शक्ति प्रदत्त होगी वो जनता के साथ रहेगी और मुझे कोई किसी से कोई भेदभाव नहीं करना है और दिल से सबका मदद करूंगा।
चुनाव चिन्ह क्या मिला है आपकी धर्मपत्नी सुनीता देवी जो इस बार प्रत्याशी के रूप में, और ईवीएम पे कितने नंबर पे है सर?
चुनाव चिन्ह पाँच नंबर में चकला और बेलना है, जो कि पाँच नंबर पर है। और मैं जनता से निवेदन करूंगा मुझे मौका दे, मैं पुनः निस्वार्थ रूप से जनता का पूर्ण सेवा करूंगा।
चौकी चौ, बेलन जो है वो प्रत्येक घर में पाया जाता है, और तो फिर रोटी कैसे बनेगी, कितना आपको क्या कहना चाहेंगे इस वक्त?
प्रत्येक नहीं, इस बार रोटी बनेगी और बढ़िया से रोटी बनेगी, कहीं कोई शिकवा शिकायत नहीं आएगा। और मैं जनता के साथ चौबीस घंटा उपलब्ध रहता हूँ। इसके लिए जनता हमसे बहुत प्रसन्न है और जनता पुनः मुझे ही लाना चाहती है।
अंत में क्या अपील करना चाहेंगे हरदेवचक पंचायत के जनता मालिक से, क्योंकि जनता की भूमिका सर्वोपरि होती है और तभी नेताजी हों या सरपंच जी हों या फिर जो भी जनप्रतिनिधि हैं वो जी कहलाते हैं।
जनता से मेरा निवेदन रहेगा कि जिस तरह से निस्वार्थ रूप से काम किया हूँ पाँच साल, और फिर पुनः निस्वार्थ रूप से बिना भेदभाव का, जाति पाति से हटके मैं जनता का सेवा करूँगा, पुनः सेवा करूँगा, कोई शिकायत नहीं आएगा। जैसे अभी मैंने सभी जनता से मिलता हूँ, मुझे पूर्ण सहयोग जनता से मिल रहा है, हर गांव में सहयोग मिलता है, कहीं कोई शिकवा शिकायत नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए।
धन्यवाद।